सच्ची बताऊं, आज तक कोई एस्टिमेट नहीं ट्रैक्टर के ऊपर पैसे लगाने का। हाँ, मैं मोटा इतना जरूर कह सकूं भाई, आज तक जब तक 2017 का जो ट्रैक्टर चलाना शुरू करा था,
हाँ भाई।
तीस चालीस लाख रुपए लग गए होंगे।
अच्छा भाई।
ट्रैक्टर ट्रैक्टर है।
Nishu deshwal ने इंटरव्यू में किया था बड़ा खुलासा। उसने बताया था कि उसने अपने ट्रैक्टर की Modification के ऊपर लगभग 40 लाख से भी अधिक रुपए खर्च कर दिए थे। Nishu ने बताया कि सबसे पहले उसे स्वराज ट्रैक्टर बहुत ज़्यादा पसंद था, लेकिन फिर उसके पापा जॉन डियर ट्रैक्टर ले आए थे तो उसे स्वराज कम पसंद आने लगा था। लेकिन उसने सोच रखा था कि जिस दिन मेरे पास एक ट्रैक्टर खरीदने के पैसे होंगे तो मैं स्वराज ट्रैक्टर ज़रूर खरीद लूँगा। इसलिए उसने स्वराज खरीदा था और उसने सोचा था कि मैं इन दोनों ट्रैक्टरों के बाद एक और नया ट्रैक्टर लूँगा। उसने अपने स्वराज में काफ़ी Modification करवा रखी थी, लाखों रुपए वह ट्रैक्टर पर खर्च करता था। कुछ दिन पहले ही उसने काफ़ी बड़े टायर अपने स्वराज में डलवाए थे, जिनकी टेस्टिंग के लिए वह यमुना नदी में स्टंट करने गए थे, जहां पर उनके साथ बहुत बड़ा हादसा हुआ था। इसके बारे में हम आपको पहले भी अवगत करवा चुके हैं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।